एक्क्यासी पद में आप लाइन खीज़ दो दस फिर दस आप इधर भी लाइन खीज़ दो एक्क्यासी पद में ब्रह्म निकालने का तरीका हो गया इसको आप ऐसे कर लो और ऐसे कर लो यह बीच का हो गया और यह तीन हो गये वैसे यह तरीका ऐसे नहीं होता इसका तीन यह यह ब्रह्म होगा इसका इक्यासी पद में ब्रह्मेस्थान नव पदों में होता है यह ब्रह्मेस्थान अब यह तरीका होता कैसे है यह समझे आप सीधा जैसे इससे पहले आपने चौसर पद में देखा होगा चौसर पद में हो गया था पूरा चौसर पद में आधे आधे पद में दो देवता होते हैं यहां पर यहां एक एक पद में देवता होते हैं सब में यह जो 81 पद वाला बनाया गया है ये मकान के लिए दुकान के लिए सब के लिए बहुत अच्छा बैठता है अच्छी तरह से अगर आप पद विन्यास को समझ गए तो ये बहुत अच्छा तरीका बैठता है आपका आगे ले जाने के लिए आप एक एक पद में यहां से आप एक दो एक दो तीन चार आप चलते हैं, तो इस हेसाथ से आप एक से लेकर 35 तक ऐसे लेकर चले गए, इसके बाद हम लोग यह भी देखेंगे कि इसमें वो जो वृत वाला दिया गया है, वो कैसे बदल गया यह, इसके बाद छे पद में उसमें चार पद में था इसमें छे पद में ये देवता होते है एक दो पद में ये दोनों देव हो गए दो पद में दो दो पद में यहाँ पर दो देवता होते है फिर दो पद में चारों कोने पे जो इसके ब्रह्म के बाद के देव हो गए वो ये दो-दो पद में हो गए सिंपल है आपके एक बार में समझ में आ जाएगो फिर उसके बाद छे छे पद में ये देव हो गए ये है ना छे पद छे पद में ये चारों मुख हो गए ब्रह्मा जी के छे पद में ब्रह्मा जी के चार मुख ये विवस्वान और ये मित्र देखें ठीक ये ब्रह्मिस्थान निकल गया इक्यासी पद वाला इसमें नौ पद में ब्रह्मिस्थान होता है इसका जो एक बीच वाला ये पद था ये ना भी है ये जो पद था ने एक बीच वाला ये नेवल सिंटर है ये ना भी है जो बिल्कुल हम exact point पे जहां पर हम कपूर रखते हैं अगरवत्ती रखते हैं जो सारी चीज़ें उसकी जो रमेडी जो जो चीज़ें हैं वो ये नेवल है यहां पर उसके बाद ये पूरा जो एरिया आता है ये आपके पेट का एरिया आ जाता है जो पेट का और भी डैफरान है लिवर है उसका एरिया आ जाता है ये ब्रह्मिस्थान हो गया नौ पदों में ब्रह्म इस हिसाब से हमने निकाल लिया अब देखे इसका सिंपल तरीका आप लोग देखेगा बन गया है और हो गया 10-10 लकीर हम कीच लेंगे दोना तरफ 10 लकीर हमने ले ली उसके बाद ये जो पहला होता है ये पहला ये देव यहाँ पर सिखिए एक नंबर का आप समझ दो ये देव हो गया यहाँ पर पहला उसके बाद जो आप यहां आएंगे, यह जो मैंने लकीर कीची थी न, ऐसे मत कीचेगा, यहां पर दो पद में एक देव होते हैं, यहां पर उसके बाद जो पद है, दो पद में एक देव है, उसके बाद फिर दो पद में एक देव है, आप और आप बत्स, इधर होगे, आप लोग गूधर या व विश्वस्त, विश्व में इस्थित होने वाला, इनी का नाम है विश्वस्त, ये ब्रह्मा जी के चार मुख हैं, चार मुख है ब्रह्मा जी के, यहाँ पर आठ आखें होती हैं, आठ हाथ हैं, इसी वज़े से इस चार मुख की वज़े से, यहाँ पर होगे आर्यमा, यहां पर होगए विवस्वान और यह होगए मित्र यह विश्व स्रस्टा यह विश्व विद यह नाम मैं इसलिए लिख रहा हूँ आपको समझ में आएगा किश का मतलब क्या है एक्चवर में आप मित्र का क्या मतलब है विश्व विद का क्या मतलब विश्व विद तो सीधा समझ गये हमगे न यह दोनों एक से हैं यह इसका नाम आप इसको जानकार और विश्व ग्यानी यहां से ग्यान पैदा होता है यहां से जानकारी पैदा होती है जानकारी के लिए हमें जाना पड़ता है जानकारी और ग्यान में क्या अंतर है जानकारी होती है जो हमें बाहर से मिल रहा होता है जो हमें इन दोनों आखों से देख कर मिल रहा होता है वो जानकारी होती है और जो हमें अंदर से आता है जो जानकारी जब हमारे ब्लेड में घुल मिल जाती है जो हमारा experience होता है वो है ग्यान जानकारी हम भूल सकते हैं टाइम पे भूल जाए कभी कभी आपने देखा हुआ कि बहुत ज़रूरी है और उस ते भूल गए वो जानकारी थी और आपका जो ज्ञान है उसको आप कभी भी नहीं भूलेंगे अगर आपको ये ज्ञान है किसी भी चीज़ का नींद में तो नींद में भी आपको पता है कि आप राम है राम का ज्यान है अंदर से अंदर आपको ज्यान है इस चीज़ का पता है आपको अंदर से अभ्यस्त हो गया है बहुत जादा अभ्यास ज्यान नहीं है तब भी ज्यान का एक रास्ता है अभ्यास्त हो गए तो नीद में भी आप सुन लेते हैं उसको कि बस जानकारी नहीं रहे गया अब वो आपके बलड में रच बस गया